कि हम यहाँ पड़ देखेंगे एक टोपिक है हमारा अथचेतनमन के बारे हम देखेंगे कि हमारा जो अथचेतनमन है उसकी सक्तियां क्या-क्या है वो किस तरीकी से काम करता है तो हम यहाँ पर देखेंगे अब चेतन मन की सक्तिया क्या क्या सक्ति है अब चेतन मन के अंदर जैसे आपके अब चेतन मन की सक्ति है एतुलनिया और ऐसी मित है आपका अब चेतन मन आपको प्रेलित करता है और मार्क दर्सन देता है यह यादों के भंडार से तस्वीर और द्रस निकाल कर लाता है आपका जो अपचितन मन है यादों के भंडार से तस्वीर और द्रस निकाल करके लाता है आपका अपचेतनमन आपके दिल की धड़कन और रक्त संचार को नियादित करता है यह पाचन और उसरजन को सुचारू बनाता है यह आपके खाय हुए बोजन को उतक, मासपेशी, हड़ी और खोन में रूपांतरत करता है यह प्रिक्रियाएं दुनिया के सबसे समझदार व्यक्ति की समझे परे होती है आपका अपचेतनमन सरीर की सभी अनवारिय प्रिक्रियाओं और कारियों को नियंदित करता है इसे सभी समझ्याओं के जबाब मालुम है जो आपका अपचेतन मन है इसको आपकी जो भी समझते हैं इनका सबका जवाब इनको मौलूम है आपका अपचेतन मन कभी नहीं कभी आराम करता है यह हमेशा काम करता है आपको अपचेतन मन की चमतकरी सक्ती का पता चल सकता है वैसर तकि आप सोने से पहले इससे यह कह दें कि आप किसी विश्श चीज को आशल करना चाहते हैं आपको यह जानकर हैरानी और खुशी होगी कि इसके बाद आपके वीतर ऐसी सक्तियां सक्रिय हो जाएंगी जो आपके मन्चाहे परिणाम की और ले जाएंगी यहाँ पर सक्ति और बुद्धी मानी का एक ऐसा स्रोत है जो आपके सीधे सर्वी सक्ति मान के संपर्क में रखता है यह ऐसी सक्ति है जो दुनिया को चलाती है ग्रेहों को उनकी कक्षा में रखती है और सूरज को चमकाती है आपका अपचेतनमन आपके आदर्सों, मैत्वा कांचाओं, परोपकरी इच्छाओं का स्रोत है अपचेतनमन के जरिये ही सेक्स प्रियर ने उस महान सच्चाई को जाना और वेक्ट किया जो उसके युक के आम आदमी को पता नहीं थी आपकेतनमन की बदलती यूनानी मूर्तिकार, फीडियस ने संगमंगमर और कांसे में संदर्ता, बेबस्ता, सुडोलपन और अनपात उकेरने में इतनी निपूंडता और कुशलता अंसल की दरसल अपचेतनमन वह गहरा कुआ है जैसे महान कलाकारों ने आजश्चरिय जनक सक्ती पाई है इसने महान इतावली कलाकार रैफेल को और उसकी अमर कलाकरती मेडोना बनाने और महान जर्मन संगीतकार वैथोवन को उसकी सिंफनी की रचना करने में समर्थे बनाया है महां मंबई के एक सर्जन से लंबी बाचीत लेखक की होती है तो उसने लेखक के साथ में डाक्टर जो जैम्स एश्डेल की आजश्रिय जनक कहानी आपर सुनी थी एश्डेल एक स्कॉर्टिस सर्जन थे जिनोंने 1840 की दसक में बंगाल में काम किया था और उस जमाने में बेहुस करने के लिए एथर या राइसायनिक या एने इस्थीशिया की अन्यादूनिक विदियों का इस्तेमाल नहीं होता था बर्तमान में 1843 से 1846 के बीच डाक्टर एश्डेल ने सभी तरह के कुल मिलाकर 400 बड़े उप्रेशन किये हैं इसमें आख, कान, गले के उप्रेशनों के अलावा अंग्यों काटने, ट्यूमर हटाने, कैंसर की गांट हटाने के उप्रेशन सामिल है इन सभी ऑप्रेशनों में सिर्फ मानसिक एने इथेशिया ही दिया गया है यहाँ पर, यानि मरीजों का कहना था कि उन्हें कोई दर्द नहीं हुआ है और ऑप्रेशन के दुरान उनमें से कोई भी नहीं मरा है आश्चरिय की बात यह थी कि ऑप्रेशन के बाद भी एश्डेल के बहुत कम मरीज हैं यह उस वक्त की बात है जब लुई पाश्चर और जॉसिफ लिश्टर ने यह साबित नहीं किया था कि सक्रमन वेक्टिरिया से फेलता है किसी को यह एसास नहीं था कि ऑप्रेशन के बाद होने वाले सक्रमें दूसी तौजार और हाने कारक विशानों के कारण होते हैं बर्तमान में जब एसडेल अपने मरीजों को सम्मोहन की अवस्ता में सुजाब देते थे तो उन्हें कोई सक्रमन और सैप्टिक नहीं होगा तो उनके अप्चेतन मन इस सुजाब पर प्रतिकरिया करते थे वे सक्रमन के जीवन गाती खतरों से लड़ने की प्रिकरिया शुरू कर देते थे और जरा आप इस बारे में सोचें कि डेड़ सो साल पहले इस स्कॉर्टिस सर्जन ने ये खोज लिया था कि अप्चेतन मन की चमतकारिक सक्ती का इस्तेमाल कैसे किया जाए इस बात पर विश्मे और स्रद्दा होना स्ववाविक है जिन पैरा वेदिक सक्तियों ने डाक्टर एस्डेल को प्रिरित किया था उनके मरीजों को मोत से बचाया था उनका लाब आप भी ले सकते हैं आपका अप्चेतन मन आपके समय और इस्तान के बंदन से परे कर सकता है यह आपका हर दर्द और कर से मुक्स कर सकता है यह आपको सभी समस्याओं से जवाब दे सकता है चाहे वे जो भी हो आपके वीतर ऐसी सक्ति और ग्यान है जो आपकी बुद्दी से परे हैं और आप इ आपके लिए जीवन की पुष्टक है, तो हम बात करते हैं याँ पर, अब चेतन मन है जो हमारा, वो हमारा जीवन की पुष्टक है, जीवन की पुष्टक, जैसे आप अपने अब चेतन मन पर जो भी विचार, विश्वास, राय, सिद्धान्त या मत लिखते हैं, उकेरते हैं या चाप छोड़ते हैं ये परिस्तितियां और गटनाओं के रूप में प्रेगर्ट हो जाते भीतर तो लिखेंगे बाहर भी आपको वही अन्वब होगा आपके जीवन में दो पहलू है यथार्तवार्द और कल्पनावादी द्रस और एद्रस विचार और अविव्यक्ति आपका विचार जो है वो तंत्रिकी है जो यहाँ पर तंत्रिकी है आभी की रूप में आपको सेरिब्रल कॉर्टेक्स में पहुँचाता है यानि जो आपका मस्तिस का विचार होता है तंत्रीकी है तंत्रीकी मायदम से आपका जो भी विचार है वो सेरिवियल कोट्रेक्स में वो पहुँच जाता है और मस्तिस्क है जो आपके चेतन तारकिक मन का अंग है और जब आपका चेतन या यथारतवाद मस्तिक विचार को पूरी तरीके से श्विकार कर लेता है तो यह मस्तिस्के दूसरी इसे तक पहुँचता है और जहां यह साकार हो जाता है और परस्तिती का रूप यह ले लेता है जैसा पहले बताया जा चुका है कि आपका चेतन मन बैस नहीं कर सकता यह तो सिर्फ उसी पर अमल करता है जो आपने इस पर लिखा है यह आपके चेतन मन की निसकर्सो आपके फैसले को अंतिम मन लेता है इसलिए आप अमेशा जीवन की पुष्टक पर लिख रहे हैं क्योंकि आपके विचार ही अंतिते आपके अन्वब बन जाते हैं अमेरिकी दार्सनिक राल्फ वाल्डो इमर्सन ने का है कि मन उस वही बन जाता है जो वह दिनवर सोचता रहता है अपचेतन मन पर जो च्छाप पड़ती है बहब डेक्ट होती है अगर हम बात करते हैं कि अमेरिकी मनो विख्यानिक के जनक बिलियम जैम्स ने का है कि आपके अपचेतन मन में दुनिया को हिलाने की सकती है इसमें ऐसी मित ग्यान और बदी मता है इसे छिपे हुए स्रोतों से पोशन मिलता है इसे जीवन का नियम कहा जाता है आप अपने अपचेतन मन पर जो भी छाप छोड़ते हैं उसे साकार करने के लिए जमीन आस्मान एक एक कर देगा इसलिए आपको इस पर सिर्फ सही और स्रजनात्मक विचार की छापी छोड़नी चाहिए दुनिया में इतनी एवविस्ता और दुख इसलिए है क्योंकि अधिकांस लोग अपने जो चेतन मन है अपचेतन मन के आपसी समंद को नहीं समझते हैं जब ये दोनों अनुरूप होते हैं और सुखद सामझस होते हैं तो आपकी सेहत, सुखी, सांती और सुख मिलता है जब चेतन और अब चेतन मन सामझस और सांती से मिलकर काम करते हैं तो कोई रोग और मतवेद आपको नहीं होता है प्राचीन जगत में हम बात करें हमीस ट्रिस मेंगिस्टिस को दुनिया का सबसे महान और सक्तिसाली जादूगर माना जाता था उनकी मौत की सदियों बाद तब जब उनकी कबरे खोदी गई या जब उनकी कबरि याँपर खोली गई तो प्राचीन जगत को जानने वाले लोगों में बहुत उट सुकता थी कहा जा रहा था कि कबरि के वीतर यूगो यूगो का सबसे बड़ा रहस मिलेगा और यह मिला वह रेसिता जैसा वीतर वैसा वहर जैसा उपर वैसा नीचे दूसरी सब्दों में आप अपने अपचेतन मन पर जो भी चाप छोड़ेंगे वे बाहर वेक्त होगी मौजेश, ईसाईया, ईसामसी, वुद्ध और जैरोष्ट, लाओत्सो, युगो, युगो के सभी प्रिख्यत दूरदर्सी हस्तियों ने भी इसी सत्त की गोशना की है आप व्यक्तिगत रूप से जिसे सच मानते हैं, वे इस्तितिया, अनवा और गटनाओं के रूप में व्यक्त होगी गती और भावना में संतुलन होना ही है जैसा स्वर्ग आपके अपने मस्तिस्क में है वैसा ही दर्दी पर आपके सरीरों परिवेस में होता है यही जीवन का महान नियम है क्रिया और प्रतिक्रिया इस्तिरता और गती का यह नियम आपको इस समूची प्रेकर्टी में मिलेगा इन दोनों में संतुलन होने पर सामाजस और संतुलन बनेगा आप दुनिया में इसलिए हैं ताकि जीवन का सिद्धान्त आपके वीतर लेवद तरीके और सामाजस से प्रिवायत हो सके अंदर जाने और बहार निकलने वाली चीज़े बरावर होनी चाहिए अंदर की और बहार की अविव्यक्ति बरावर होनी चाहिए आपकी सारी कुंठाओं का कारण एपूर्ण इच्छाएं है अगर आप नकारात्मा विनासक और दुष्ट विचार रखते हैं तो बिचार बिनासक भाव पैदा करते हैं ये भाव बहार निकलने का कोई ना कोई आस्ता खोज लेते हैं और किसी ना किसी तरह ये विव्यक्त होते हैं चुकि इन भावों की प्रेकरती नकारात्मा के है इसलिए ये प्राय अलसर, हरदै रोग, तनाव और चिंता के रूप में व्यक्त होते हैं आपके बारे में आपकी क्या सोच है ये वावना है आपके अस्तित्व का हर इस्सा उसी सोच की अई व्यक्ति है आपकी इस्फूर्ती, सरीर, वितियस्ति, दोस्त और सामाजिक प्रतिष्टा उन विचारों का प्रतिवद है जो आपको अपने बारे में है इस बात का सच्छा अरतिया है कि आप अपने अप्चेतन मन पर भीतर जो चाप छोड़ते हैं आपके जीवन के सभी छितरों में बहार वेक्त होती है हम अपनी नकरात्मक सोच से खुद को नुक्सान पहुँचाते हैं आपने कितनी बार गुसा होकर, डर कर, जल कर, बदले की भावना से खुद को नुक्सान पहुँचा है यह जहर आपके अपचेतन मन में दाखिल हो जाते हैं आप इन नकरात्मक नजरिये के बाद पैदा हुए थे अपने अपचेतन मन को जीवन दाई विचार देंगे तो आपके भीतर भी सभी नकरात्मक विचार मिटने लगे यह काम लगातार करने पर सारा अतीत मिट जाएगा और अब चेतन मन उसे भुला देगा अब चेतन चर्म रोग ठीक करता है तो हम बात करते हैं यहाँ पर कि अब चेतन है यहाँ पर क्या चम रोग भी ठीक कर देता है जैसे हम बात करें अब चेतन मन की उपचार सकती का सबसे विश्विशनिय प्रमान है व्यक्तिगत उपचार है चालिस साल पहले एक व्यक्ति हैं जैसे लेखक है उनको चर्म रोग हो जाता है और उस लेखक सबसे अच्छे डाक्टरों के पास गया जिन्होंने सबसे आधुन कुपचार अजमाया किसी से भी फैदा नहीं हुआ चर्म रोग भिंगरता गया फिर एक दिन ब्रहद्य मनोवेग्यानिक ग्यान वाले एक धर्म गुरू ने 149 वे भजन का गूड मतलब समझाया उन्होंने लेखक का ध्यान इस बाके की ओर दिलाया कि आपकी पुष्टक मे मेरे सभी अंग हैं जो लगातार बनाए गए हैं और जब उसमें से कोई भी नहीं था तो यहाँ पर इसपश्ट किया गया कि पुष्टक का मतलब मेरा अपचेतन मस्तिसक है जिसने एक छोटी सी कौशिकास ने मेरे सभी अंग बनाए हैं उन्होंने इसारा किया चूकि मेरे अपचेतन मन ने मेरे सरीर को बनाया है इसलिए यह दोवारा बना सकता है अंतर नहित आदर्स स्वरूप के अनुशार यह उपचार कर सकता है इस धर्म गुरू ने अपनी घड़ी की तरफ इसारा किया उन्होंने बताया कि इस घड़ी को देख रहे हो इसे किसी ने बनाया है लेकिन इसकी मूर्त रूप में आने से पहले घड़ी बनाने वाले के दिमाग में इसका इसपश्ट विचार था अगर किसी कारण घड़ी सही काम ने करे तो इसके मूल विचार की मदद से घड़ी बनाने वाले का वह ग्यान मिल जाएगा जिससे वह इसी सुदार सकता है अब यहाँ पर मैं समझ गया था कि इस तुलना में भे मुझे क्या समझाने की कोशिश कर रहे हैं मेरे सरीर की रचना करने वाली अब चेतन बुद्धी गड़ी बनाने वाले की तरह है यह ठीक ठाक जानती है कि मेरे सरीर की सभी महत्पुन करियाएं और परते करियां का अबचार कैसे किया जाए सरीर को दوبारा कैसे बनाया जाए मार्क दरसन कैसे किया जाए लेकिन इस काम को सही तरीके से करवाने के लिए मुझे इस स्वास्त का आदर्स विचार यहाँ पर देना होगा और यह आदर्स विचार वह कारण बन जाएगा जिसका परणाम उपचार होगा मैंने एक बहुत आसान और सीधी प्राथना यहाँ पर तयार की मेरा सरीर और इसके सभी अंग मेरे अपचेतन मन की ऐसी मित बुद्धी से बनाए गए है यह जानता है कि मेरा अपचार कैसे किया जाए इसकी बुद्धी ने मेरे सभी अंग उतक मासपेशिया रडिया बनाई है मेरे वीतर भी यह है ऐसी मित उपचारक सकती मेरे अस्तित की हर कोशिका को रुपांदत कर रही है मुझे संपूर्ण बना रही है मैं उस उपचार के लिए धनवाद देता हूँ जो मैं जानता हूँ और इस समय हो रहा है मेरे वीतर की रचनात्मक बुद्धी में अद्वुत सकतिया है मैंने इस आसान प्रात्ना को पांच मिनट तक हर रोज तीन से चार बार जोड़ जोड़ से दोराया लगवक तीन महिने बाद मेरी तचा पूरी तरीके से ठीक हो गई और चर्म रोग यहां पर गायब हो गया मेरा डॉक्टर यहां पर चक्रा गया लेकिन मैं जानता था कि क्या हुआ था मैंने अपने अपचेतन मन को संपूर्टा, सुन्दर्टा और पूर्टा की जीवनदाई रूप रेखा दे दी थी इसने मेरे अपचेतन मन से उन नकारात्मक विचारों और छवियों को वहार निकाल दिया जो मेरी सारी समस्या का कारण थी आपके सरीर पर कोई चीज तब तक प्रिकट नहीं होती है जब तक कि यह पहले आपके मस्तिस्क में ने हो जब आप लगातार सकारात्मक बातों से अपने मस्तिस को बदलते हैं तो आप अपने सरीर को बदल लेते हैं यही समस्त उपचार का आदार है आपके काम अद्वुत हैं और मेरी आत्मा यानि अपचेतन मन हर चीज को सही सही जानती है अब चेतन सरीर के सभी कारियों को कैसे नियंतरित करता है इसके बारे में अगर हम बात करें तो चाहे आप जागे हो या सोए हो आपके अब चेतन मन की अथक सकती आपके सरीर के संपूर्ण मैथपूर्ण बहा कारियों को नियंतरित करती है इसमें आपके चेतनमन के किसी भी समय के दखल की जरुत नहीं है जब आप सो जाते हैं तब भी आपका हर्द धड़कता है आपके सीने और फेंपड़े की मास पेशिया फेंपड़ों में हवा बढ़ती है निकालती रहती है आपके सरीर के कौशिकाओं के काम के कारण निकली कारवनड़ाय उकसाइड के बदले में ताजी उकसीजन भर दी जाती है जिससे आपका कारिये करने की जुरुत होती है आपका अपचेतनमन, आपके पाचक क्रियाओं और ग्रंथियों के इस्तराव के अलाबा आपके सरीर के अन्य सभी अद्वु जटिल कारियों को नियंत्रित करता है और यह सब लगातार होता रहता है चाहे आप जाग रहे हो या फिर सोय हुए हो अगर आपको अपने सरीर के सभी काम चेतन मन से करने पड़े तो आप निश्चिती मशीन ऐसफल हो जाएंगे आप सायद बहुत जल्दी मर जाएंगे ये प्रिक्रियाएं बहुत जटिल हैं आपस में बुरी तरह के से गुति हुई है हार्ट लंग मशीन जिसका इस्तिमाल ओपन हार्ट सरजरी में किया जाता है आधुनिक चिकिष्या तक्निक का चमतकार है बर्तवान में इसके काम आपके अपचितन मन की तुलना में बहुत आसान है जो साल में 365 दिन काम करता है और वेहवी 24 गंटे मान ले आप किसी सुपर सोनिक जेट लाइनर में बैठ कर समुदर के उपर से गुजर रहे हैं और कॉक्पिट में गुश जाएं निश्चित ही आपको हवाई जहाज उड़ाना नहीं आता हो लेकिन आप पाइलेट का ध्यान बटका करके परेशानी जरूर खड़ी कर सकते हैं इस तरह से आपका चेतन मस्तिक शरीर को तो नहीं चला सकता लेकिन वह इसी सही से करने की राज़ते में बाधा जरूर यानि बाधा जरूर बाधा की तरह काम ये जरूर करेगा जो अब चेतन मन है आपका सिंता, तनाव, डर और निरासा, हड़दे, फेंपड़े, अमास्य जो है आतों के सामान कारियों में बाधा डाल सकती है डाक्टर, अब इस बात पर ध्यान देने लगे हैं कि तथा कते तनाव संबन्दी वीमारियां कितनी गंबीर हैं कारण ये है कि तनाव पूंड बिचार आपके अबचेतन मन के सामाजस पूंड काम में बाधा डालते हैं जब आप सार्रिक और मांसिक रूप से बिचलित मैसूस करते हैं तो आप जो सबसे अच्छा काम कर सकते हैं वह सितल होना, आराम करना, विचार पिकरिया को रोग दिना अपने अबचेतन मन से बात करें, इससे कहें कि वह सांती, सामाजस और देविय विधान को इस्ताबित करें ऐसा करने पर आप पाएंगे कि आपके सरीर की समुची कारिय प्रिणाली दोवारा सामन हो गई है अपने अबचेतन मन से अधिकार और विश्वास के साथ बोलें, यह आपके आदिसका पालन करके प्रतिक्रिया करेगा आप अपने अबचेतन से अपने लिए कैसे काम करवा सकते हैं पहली बात तो यह एसास करना कि आपका अपचेतन मन हमेशा काम करता है यह दिन रात सक्रिय रहता है चाहे आप इस पर काम करें या ने करें आपका अपचेतन आपके सरीर का निर्माता है लेकिन आप इस खामोस प्रिक्रिया को चेतन रूप से देखिया सुन नहीं सकते आई पूर्ण और सद्वापूर्ण चीजों पर केंज़त करें अपने चेतन मन का ध्यान रखें दिल में जान ले कि आपका अपचेतन मन आपके ही आदतन विचारों के अनुरूप परिणाम दे रहा है और व्यक्त कर रहा है और प्रस्तितिया बना रहा है याद रखें जिस तरह पानी उस पाइप का आकार ले लेता है जिसमें बह बहता है उसी प्रकार आपके जीवन सिद्धात आपके विचारों की प्रकरती के अनुरूप परवाइद होते हैं दावा करें कि आपके अपचेतन की उप्चारक सकती आपके वीतर सामाजस सेहत सांती सुख प्रचृता के रूप में प्रवाइद हो रही है ज्यानी ब्यक्ती और प्यारे मित्र के रूप में इसकी कल्पना करें डूडता से यकीन करें कि यह आपके वीतर लगातार प्रवाइद हो रहा है आपको सजी बना रहा है, प्रेलित कर रहा है, सम्रद बना रहा है यह इसी तरीके से प्रतिक्रिया करेगा जैसा आप यकीन करेंगे वैसा ही आपको मिलेगा अब जे तनका उपचारक सिद्दान्त, आखों की रोशनी लोटाता है दुनिया के सबसे मसहूर उपचारक, धर्म इस्तलों में एक दक्षन पस्चिमी फ्रांस का लूडेस है लूडेस के चिकिश्या विवाग में बहुसी फायले हैं, जिसमें चमतकारी उपचारों का विश्तित विवन है इसमें से एक है मेडम बायर का उपचार मेडम बायर नेत्रिहिं थी, उसकी चक्षू, तंत्रिकाएं छीन और वेकार हो चुकी थी लूडेस आने के बाद अपनी आखों की रोशनी लूट आई उसकी जाच कनने वाले कई डाक्टरों ने प्रमायत किया कि चक्षू तंत्रिकाएं अब भी वेकार थी लेकिन उसके बाबजूद बे देख सकती थी एक महिने बाद दुबारा जाच में पाया गया कि उसका चक्षू तंत्र दुबारा ठीक होकर सामन हो गया है मुझे पूरा यकिन है कि मेडम बायर धर्मिस्तल के पानी सी ठीक नहीं हुई थी उसका अबचार तो उसके ही अबचितन मने किया था जिससे उसके विश्वास पर प्रतिक रिया थी उसने अबचितन मन के भीतर के अबचारक सिद्दानत ने उसके विश्वास अबचितन मन तक पहुँचा विश्वास का अर्थ है किसी चीज को सच मानना जिस चीज पर विश्वास हो जाता है वह अपने आप हो जाती है निसंदे मेडम वायर इस धर्म इस्तल पर बड़ी उम्मीद और आश्ता की साथ आई थी वे अपने दिल में जानती थी कि वे ठीक हो जाएंगी उसने अपचेतन मन से इसी के अनरूप परते करिया की और हमेशा मौजूद उपचारग सक्तियों का सक्रिया कर दिया अपचेतन मन जिसने आखे बनाई थी निश्चत रूप से एक म्रत तंत्रिका को दोबारा सजीब कर था और सिद्धानत ने जिस अंगस की यहाँ पर रचनात्मक्ता की रचना की थी वे दोबारा रचना कर सकता है आपके विस्वास के अनरूप ही आपको वो मिलेगा अपने अपचेतन मन तक पूर्ण स्वास्त का विचार कैसे पहुँचा है जैसे जोहन स्वार की दक्षने अफरिका में एक मैथोडिष्ट पादरी से लेखक मिलते हैं उन्होंने बताया कि वे बुरी तरीके से यहाँ पर फैल चुके फैंपड़े के कैंसर से कैसे हो भरे उन्होंने पूर्ण स्वास्त के विचार को अपचेतन मन तक पहुचा कर वह चमतकारी परणाम पाया है मेरे पूछने पर उन्होंने मुझे ही इस प्रिक्रिया का एक विस्तित वर्णन भीजा उसे मैं आपके सामने रख रहा हूँ क्या बिस्तित्रों डे जा था दिन में कई बार मैं खुद को मांसिक और सारीक रूप से पूरी तरीके सितल कर लेता था मैं अपने सरीर से यह बोलकर खुद को सितल करता था कि मेरे पंजे सितल हैं, मेरे टकने सितल हैं, मेरे पैर सितल हैं, मेरे अमवसे की मासपेशिया सितल हैं, मेरा दिल और फेंपडा सितल हैं, मेरा सिर सितल है, मेरा पूरा अस्तित्वे बिलकुल सितल है लगवग पांस मिनिट बाद मैं खुद को उननी दी अवस्ता में पाता था और फिर मैं इस सत्य के गोशना करता था कि ईस्वर की पूर्णता अब मुझ में ब्यक्त हो रही है संपूर्ण स्वास्त का विचार अब मेरे अपचितन मन में भर रहा है इस्वर ने मेरी जो चबी बनाई है वह आदर्ष चबी है और मेरा अपचितन मन इस्वर की उसी आदर्ष चबी के अनुसार मेरे सरीर को दूबारा बना रहा है और इस पादरी के उलेखनीय अपचार हुआ वे पूरी तरीके से ठीक हो गए उन्होंने जिस तक्निक का इस्तिमाल किया वे संपूर्ण स्वास्त के विचार को अबचेतन पहुँचाने का सीधा और सरल तरीका था स्वास्त के विचार को अबचेतन मन तक पहुँचाने का एक और अद्वुत तरीका है अनुसासित और विग्यानिक कल्पना मैंने लकवे के मेरीज को बताया कि भे कलपना से इसपश तस्वीर देखें भे अपने आपिस में चहल कदमी कर रहा था डेस्क छूरा था, फोन का जवाब दे रहा था भे सारे काम कर रहा था जो भे सामन इस्तिती में करता था मैंने उसे बताया कि उसका अपचेतनमन संपूर्ण स्वास्त की मांसिक तस्वीर को स्विकार कर देगा उसने खुद को इस भूमी का में जोंक दिया और उसने सचमुच महसूस किया कि वह अपने आपस में लोट चुका थे और वह जानता है कि वह अपने अपचेतनमन को एक मूर्त और निशित काम दे सकता है उसका अपचेतनमन वह फिल्मी थी जिस पर वह तस्वीर की चाप छोड़ी जा रही थी उसने कई सब्ता तक गहनता से तस्वीर देखी फिर एक दिन टेलीफोन की गंटी उस वक्त वजी जब बाकी सब लोग बाहर थे टेलीफोन उसके पलंग से बाहर फुट दूर पर रखाता वर्तवान में वह जैसे तैसे इसका जवाब देने में काम्याब हो गया और उसी पल से उसका लखवा गायब हो गया इसलिए वह चल नहीं पाता था और जब उसने अपना ध्यान भीतर की उपचारक सकती पर केंज़त किया तो उसके एकागरे ध्यान से सकती प्रवाइत होने लगी और बहर दबारा चलने लगा जो भी आप प्रातना में मांगोगे विश्वास रखने पर वह आपको मिल जाएगा तो याद रखने लाइक विचार यहाँ पर क्या क्या है कि आपका अपचेतन मन आपके सरीर की सभी मेहत्पूंट प्रिकियाओं को नियंतित करता है और सभी समस्याओं का जवाब जानता है सोने से पहले अपने अपचेतन मन में कोई विशिश्ट आग्रे करें उसकी चमत काई सकती देखें आप अपने अपचेतन मन पर जो भी छाप छोड़ते हैं बेपरस्ति, अनबब और गटनाओं के रूप में बेक्त होती है इसलिए चेतन मन में मौझूद विचारों के बारे में सतर्क रहें क्रिया और प्रतिक्रिया का नियम सास्वत है इसका विचार क्रिया है और उस विचार पर आपका अपचेतनमन स्वेत्य प्रतिक्रिया करता है अपने विचारों पर नजर रखें सारी कुंठा अदूरी इच्छाओं के कारण पैदा होती है अगर आप बाधाओं, विलंब, मुस्किलों पर ध्यान केंजित करेंगे तो आपका अपचेतनमन उसी के अनुरूप प्रतिक्रिया करेगा इस तरह आप अपनी ही भलाई को रोग लेंगे जीवन का सिद्धान आपके भीतर लेवद और सामाजस से पूर्ण तरीके से प्रवाईत हो सकता है वैसरत है कि आप चेतन रूप से डढ़ता से कहेंगे कि मैं विश्वास करता हूँ कि जिस अपचेतनमन ने मुझे इस इच्छाव दी है वही इस मेरे द्वारा पूरा कर रहा है इससे सारे संगर्स खत्म हो जाएंगे आप चिंता, तनाव और डर के कारण अपने हड़दय और फेंपड़े अन अंगो की सामन लेको गड़बर कर सकते हैं अपने अपचेतनमन सद्भाव, सेहत और सांती से विचार भरें इससे आपके सरीर की समुची कारिय प्रणाली दुबारा सामान हो जाएगी अपने चेतनमन में सर्विस्टिस्ट की उम्मीद करते रहें आपका अपचेतनमन निष्टा से आपके आदतन विचारों को साकार कर देगा अपनी समस्या के सुखद अंतिया समाधान की कलपना करें और उपलबदी की रोमांच को महसूस करें आप जो भी कलपना करेंगे या महसूस करेंगे उसे आपका अपचेतनमन स्विकार करके परिणाम में बदल देगा